Hello my engineering support family, फिर हाजिर हूं हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। दोस्तों, आज के समय में wall panels हमारे मॉडर्न interior डिजाइन का एक बहुत ही अहम हिस्सा बन गया है, जिन्हें आपकी दीवारों को कवर करने, उन्हें खूबसूरत बनाने और आपकी बिल्डिंग की इंसुलेशन प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए यूज किया जा रहा है। वैसे तो मार्केट में ढेरों तरह के wall panels अवेलेबल हैं, पर आज की मॉडर्न कंस्ट्रक्शन में WPC और PVC wall panels बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। दोनों ही तरह के पैनल्स का यूज दीवारों को खूबसूरत बनाने के लिए किया जाता है। इन दोनों ही तरह के पैनल्स में कुछ सिमिलरिटी होने के साथ साथ ये दोनों एक दूसरे से काफी बातों में अलग भी हैं, जिन बातों का आपको पता होना बहुत जरूरी है इन्हें यूज करने से पहले, ताकि आप इन दोनों के डिफरेंस को अच्छे से समझ सकें और सही डिसीजन ले सकें। तो आज की इस वीडियो में हम PVC wall panels और WPC wall panels के सभी डिफरेंसेस को कवर करेंगे। तो अगर आप भी अपने घर की दीवारों पर या सीलिंग पर यह पैनल इंस्टॉल कराने की सोच रहे हैं तो उससे पहले आप ये वीडियो जरूर देख लें, ताकि आप अपने घर के लिए सही डिसीजन ले पाए। तो जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और वीडियो देखने के बाद अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि यह जानकारी ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके और हमारी मेहनत सफल हो सके। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो फ्रेंड्स, इन दोनों पैनल का कंपैरिजन करने से पहले मैं इन दोनों पैनल के बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं कि WPC और PVC panels का मतलब क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, PVC का मतलब है पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो एक सिंथेटिक प्लास्टिक पॉलीमर होता है। PVC panel एक थर्मोप्लास्टिक मेटल रेजिन से बनते हैं, यानी कि PVC panel प्लास्टिक और पॉलीमर के मिक्सचर से बनाए जाते हैं, जिन्हें आप अपनी दीवारों को कवर करने के लिए यूज करते हैं। PVC panel क्योंकि मॉइस्चर रेजिस्टेंट होते हैं, इसीलिए इन्हें आप बाथरूम, किचन और हाई मॉइस्चर इन्वायरमेंट में भी इजीली यूज कर सकते हैं। वहीं दूसरी ओर PVC panel की सबसे अच्छी बात यह है कि यह बहुत सस्ते पड़ते हैं। वहीं दूसरी ओर WPC panels वुड और प्लास्टिक का कंपोजिट होता है, यानी कि WPC panel वुड फाइबर और प्लास्टिक के कॉम्बिनेशन से बनाए जाते हैं। इसी वजह से WPC panel PVC panel से बहुत ज्यादा मजबूत और मॉइस्चर रेजिस्टेंट होते हैं। WPC panel की मेन एडवांटेज ये है कि WPC wall panel क्योंकि रिसाइकल्ड मटेरियल से बनते हैं तो ये इको फ्रेंडली होते हैं। WPC wall panel में आपको बहुत से तरह की वैरायटी, कलर, टेक्सचर, पैटर्न और डिजाइन मिल जाते हैं। तो I hope कि अब आप समझ गए होंगे कि PVC और WPC wall panels क्या है। आसान भाषा में आप कह सकते हैं कि WPC wall panels PVC wall panels का एक एडवांस फॉर्म है। तो चलिए अब हम इन दोनों का डिटेल कंपैरिजन देख लेते हैं, फिर हम डिसाइड करेंगे कि हमें क्या यूज करना चाहिए, PVC wall panels या WPC wall panels. तो चलिए देखते हैं। PVC wall panels, WPC wall panels. Composition. PVC wall panels 100% rigid plastic और PVC रेजिन से बनाए जाते हैं, पर WPC wall panels wood fibre और थर्मोप्लास्टिक के कॉम्बिनेशन से तैयार किए जाते हैं।
अपीयरेंस। PVC wallpanel का सरफेस एकदम चिकना और चमकदार रहता है, इसमें किसी भी तरह के टेक्सचर्स नहीं दिखते। ये पूरी तरह से प्लास्टिक जैसी ही लुक देते हैं। ये पैनल काफी पतले होते हैं जिनकी फिनिश काफी अच्छी होती है। हाँ, इनमें मजबूती देने के लिए इनके बीच होलो कैविटी बनी होती है। पर WPC wall panel की अपीयरेंस एकदम नेचुरल वुड जैसी होती है, जिनमें वुड ग्रेन्स और टेक्सचर भी क्लियर दिखते हैं। इंस्टॉलेशन। PVC wallpanel की इंस्टॉलेशन बहुत ही इजी होती है, क्योंकि इनकी इंस्टॉलेशन में सिर्फ एडेसिव यूज किया जाता है, जिसमें किसी भी तरह के स्किल्ड वर्कर की जरूरत नहीं पड़ती। पर WPC wall panel की इंस्टॉलेशन में बहुत से मेथड को फॉलो करना होता है। इसके इंस्टॉलेशन में ग्रूव, क्लिप, स्क्रू और एडेसिव का यूज किया जाता है। तो WPC wallpanel की इंस्टॉलेशन PVC wallpanel की इंस्टॉलेशन जितनी इजी नहीं होती। नेक्स्ट है थिकनेस। PVC wall panels इनके यूज और क्वालिटी के बेस पर 5 से 12 एमएम तक की थिकनेस में आते हैं। जैसे 5 एमएम थिकनेस के PVC wall panels आमतौर पर रेजिडेंशियल और कमर्शियल इंटीरियर एप्लीकेशन में यूज किए जाते हैं, बाथरूम और किचन वगैरह में। 8 एमएम का पैनल एक थिकर ऑप्शन है जो हाई ट्रैफिक रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्लेसेस के लिए यूज किए जाते हैं। 10 एमएम थिकनेस वाले पैनल हैवी ड्यूटी एप्लीकेशन के लिए यूज किए जाते हैं, जैसे इंडस्ट्रियल और कमर्शियल एनवायरनमेंट में, जहां ज्यादा स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी रिक्वायर्ड हो। और 12 एमएम थिकनेस के पैनल वहां यूज किए जाते हैं जहां एक्सट्रीम ड्यूरेबिलिटी और इंसुलेशन की नीड हो, जैसे कोल्ड स्टोरेज और इंडस्ट्रीज। वहीं WPC wall panels भी 8 एमएम से लेकर 15 एमएम तक की थिकनेस में आते हैं। 8 mm thick WPC wall panels living room, bedroom और ऑफिसेज में यूज किए जाते हैं। 10 mm thick WPC panel high traffic areas में यूज किए जाते हैं और 12 से 15 mm thick WPC panel heavy duty applications में, जैसे घर के बाहर की क्लैडिंग और एलिवेशन में यूज किए जाते हैं, जहां बहुत ज्यादा एक्सट्रीम ड्यूरेबिलिटी और इंसुलेशन रिक्वायर्ड होती है। ये जनरल गाइडलाइंस है फ्रेंड्स, पर स्पेसिफिक प्रोडक्ट और उसकी थिकनेस टोटली आपकी एप्लीकेशन और नीड पर डिपेंड करती है। तो दोनों PVC और WPC wall panel 8 mm से लेकर 15 mm तक की थिकनेस में अवेलेबल है। नेक्स्ट है weight. PVC wall panels usually light weight होते हैं as compare to WPC wall panels, पर WPC wall panels PVC wall panel के कंपैरिजन में हैवी होते हैं, इसीलिए WPC wall panels की इंस्टॉलेशन में भी थोड़ी डिफिकल्टी होती है इनके वजन ज्यादा होने की वजह से। नेक्स्ट है फायर रेजिस्टेंट। वैसे तो दोनों ही तरह के पैनल फायर को सपोर्ट नहीं करते, पर फिर भी WPC wall panels PVC wall panel से ज्यादा फायर रेजिस्टेंट होते हैं और PVC wall panels less fire resistant होते हैं WPC wall panel से। नेक्स्ट है UV resistant. PVC wall panels less UV resistant होते हैं, पर WPC wall panels UV protected होते हैं, जिन पर गर्मी, सर्दी, धूप और बरसात का कोई असर नहीं होता और न ही इनका कलर फेड होता है। इसीलिए WPC wall panels को आप exterior और आउटडोर एप्लीकेशन में भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है water and moisture resistant. PVC panel और WPC wall panel दोनों ही पैनल 100% Water-resistant होते हैं। बहुत से लोगों के मन में WPC panel को लेकर यह डाउट रहता है कि क्योंकि WPC panels वुड से बनते हैं तो कहीं ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब तो नहीं करते, लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये 100% वाटरप्रूफ होते हैं। इवन इन्हें आप टॉयलेट, बाथरूम, किचन और हाई ह्यूमिडिटी वाले एरिया में भी यूज कर सकते हो।
Chemical resistant. PVC wall panels पूरी तरह से केमिकल रेजिस्टेंट होते हैं, इसीलिए इंडस्ट्रियल और लेबोरेटरी एप्लीकेशन के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट होते हैं। पर WPC wall panels less chemical resistant होते हैं, ये कुछ सर्टेन केमिकल से डैमेज भी हो सकते हैं, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें इन्हें सेलेक्ट करते हुए। Next, scratch resistant. PVC wall panel WPC wall panel से ज्यादा स्क्रैच रेजिस्ट कर सकते हैं, पर WPC wall panel कम स्क्रैच रेजिस्टेंट होते हैं, इन पर स्क्रैच इजीली आ जाते हैं। नेक्स्ट है termite resistant. PVC wall panels less termite resistant होते हैं in comparison of WPC wall panels, पर WPC wall panels 100% termite proof हैं, इनमें किसी भी तरह के कीड़े मकोड़े और दीमक लगने का खतरा नहीं होता। Next, strength and durability. PVC wall panels WPC wall panels के मुकाबले कम मजबूत होते हैं, क्योंकि PVC wall panels में हमेशा एक डर बना रहता है कि कहीं इन पैनल्स में कील वगैरह लगाने से ये क्रैक ना हो जाए, और ऐसा हो भी जाता है। जबकि WPC wall panels, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये PVC wallpanel का एक बेटर मॉडिफाइड वर्जन है, ये PVC wallpanel के मुकाबले बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल होते हैं। इन पैनल्स में आप बिना किसी डर के कील या बोल्ट लगा सकते हैं, आपके पैनल पूरी तरह से सेफ रहते हैं। यहां मैं आपको एक बात और बता दूं कि WPC wallpanel बेसिकली तीन तरह के होते हैं, low density panel, medium density panel और हाई डेंसिटी पैनल। लो और मीडियम डेंसिटी पैनल की स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा नहीं होती, पर अगर आप स्ट्रेंथ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो फिर आपको हाई डेंसिटी WPC panel को ही यूज करना है। Okay friends, colours and customization. PVC panels में कलर ऑप्शन की तो आपको बहुत बड़ी रेंज मिल जाएगी, पर इसमें कस्टमाइजेशन ऑप्शन लिमिटेड होते हैं। पर WPC panels में कलर ऑप्शन कम होते हैं as compare to PVC wall panel, पर इन्हें आप अपनी स्पेसिफिक डिजाइन रिक्वायरमेंट के बेस पर कस्टमाइज करवा सकते हैं। Sound insulation. PVC wall panels की साउंड इंसुलेशन प्रॉपर्टी इतनी अच्छी नहीं होती, पर WPC wall panels की sound insulation property PVC wall panel के मुकाबले ज्यादा अच्छी होती है। WPC wall panels sound proof होते हैं। Thermal insulation. PVC wall panels की थर्मल इंसुलेशन प्रॉपर्टी इतनी अच्छी नहीं होती, पर WPC wall panels की थर्मल इंसुलेशन प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होती है, इसीलिए ये पैनल कोल्ड क्लाइमेट के लिए बहुत ही ज्यादा सूटेबल रहते हैं। इको फ्रेंडलीनेस, क्योंकि PVC wall panels 100% plastic से बनाए जाते हैं, इसीलिए ये इको फ्रेंडली नहीं है, पर क्योंकि WPC wood panels wood fibre और प्लास्टिक इन दोनों के मिक्सचर से बनाए जाते हैं, जो एक रिसाइकल्ड मटेरियल है और यूज करने के बाद भी इसे रिसाइकल किया जा सकता है, इसीलिए WPC wall panel PVC wall panel के मुकाबले ज्यादा इको फ्रेंडली है। Flexibility. PVC wall panels WPC wall panels के मुकाबले ज्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं, इसीलिए कर्व्ड और इरेगुलर शेप्ड सरफेसेस पर इन्हें इंस्टॉल करना बहुत ईजी रहता है। पर WPC wall panels PVC wall panel जितने फ्लेक्सिबल नहीं होते, इन्हें सिर्फ प्लेन सरफेस पर ही इजीली इंस्टॉल किया जा सकता है। मेंटेनेंस। PVC panel इंस्टॉलेशन का सबसे बड़ा फायदा यह भी है कि इनकी मेंटेनेंस बहुत ईजी होती है, इन्हें साफ करना बहुत आसान रहता है। पर WPC wall panel को मेंटेन करना इतना आसान नहीं होता, इन्हें समय समय पर सील्ड और क्लीन करना होता है ताकि इनकी ब्यूटी और ड्यूरेबिलिटी लंबे समय तक मेंटेन की जा सके। नेक्स्ट है यूज।
PVC wall panels को आप घर और ऑफिसेज की अंदर की दीवारों पर, bathroom, kitchen, laundry room, moisture और ह्यूमिडिटी वाले एरिया में, सीलिंग में और किचन स्प्लैश बैक में सभी जगह यूज कर सकते हैं, पर सिर्फ interior में। पर WPCwallpanel को अब घर के अंदर की दीवारों को खूबसूरत बनाने के साथ साथ घर के बाहर की दीवारों पर, कमर्शियल प्लेसेस की दीवारों पर, जैसे ऑफिसेज, होटल, रेस्टोरेंट, एक हाई ट्रैफिक एरियाज में, सीलिंग में, साउंड प्रूफिंग के लिए, conference room, home theatre, green building project में, रिटेल शॉप डिस्प्लेज के लिए, एग्जीबिशन स्टैंड के लिए, इवन फर्नीचर तक बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, और लास्ट में बात आती है इन दोनों की कॉस्ट की। पीवीसी पैनल की एक खूबी यह भी है कि ये बजट फ्रेंडली होते हैं, यानी कि WPCwallpanel के कंपैरिजन में ये काफी सस्ते होते हैं। पीवीसी पैनल की स्टार्टिंग रेंज पचास रुपए से लेकर अस्सी रुपए पर स्क्वायर फीट तक होती है, सिर्फ मटेरियल की, जिसमें लेबर चार्ज अलग होता है पंद्रह से बीस रुपए स्क्वायर फीट तक। वहीं WPCwallpanel PVCwallpanel के कंपैरिजन में ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। इनकी स्टार्टिंग रेंज पिचहत्तर रुपए स्क्वायर फीट से लेकर डेढ़ सौ रुपए स्क्वायर फीट तक रहती है। तो फ्रेंड्स, WPC और PVC wall panel दोनों की ही अपनी अपनी यूनिक एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। जब भी आप वॉल पैनलिंग के लिए मटेरियल सेलेक्ट करें तो आपको कुछ फैक्टर को जरूर ध्यान में रखना है, जैसे water resistant property, fire resistant, maintenance requirement और कॉस्ट। इन फैक्टर्स को ध्यान में रखकर ही आप इन्हें सिलेक्ट करें। वैसे WPC और PVC wall panels में से आपके लिए कौन सा बेहतर है ये टोटली डिपेंड करता है आपकी स्पेसिफिक नीड और प्रेफरेंस पर। पर मैंने यहाँ PVC और WPC wall panel के लगभग सभी कंपैरिजन को डिटेल में कवर करने की कोशिश की है। तो आई होप कि ये डिटेल कंपैरिजन देखने के बाद अब आपको इन दोनों पैनल्स की सिलेक्शन में जरूर मदद मिलेगी। और अगर आप अभी तक इस वीडियो में बने हुए हैं तो सबसे पहले तो आपको मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको लगता है कि हमने वाकई में आपको सही जानकारी देने में मदद की है तो वीडियो को लाइक भी करना है और शेयर भी जरूर करना है, ताकि ये वीडियो और लोगों की भी हेल्प कर पाए। Okay friends, so see you in the next video lecture guys with a more informative video. Till then good bye and take care.